हेलो स्टूडेंट्स, ई टैब की लास्ट क्लास में जो प्रॉब्लम कराई गई थी वो कुछ इस टाइप की प्रॉब्लम थी। तो जो लोग एब्सेंट थे वो इसको, इसकी प्रैक्टिस कर लें और जिनकी क्लास छूटी थी लास्ट टाइम वो मंडे को लंच में आके लैब में आके क्लास कर सकते हैं। उसके बाद साढ़े चार से नेक्स्ट क्लास कंटिन्यू होगी। तो इस फ्रेम में, इस प्रॉब्लम में देखो आप, सबसे पहले जो देखने वाली चीज़ है वो है कोऑर्डिनेट्स। ये जो इसकी ये डायरेक्शन है ये है एक्स और ये डायरेक्शन है इसकी z। जैसे कि हमें पता है कि ई टैब में कोई भी स्ट्रक्चर बनाने के लिए हमें पहले ग्रिड डिफाइन करनी होती है और ग्रिड में केवल हम प्लान की ग्रिड डिफाइन कर सकते हैं और प्लान हमारा ई टैब में होता है एक्स और वाई में, इस तरह से। ये होता है हमारा एक्स और ये होता है हमारा वाई, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अगर इस प्रॉब्लम को आप देखेंगे, एक फ्रेम है और जो उसका व्यू है वो एलिवेशन व्यू है, यानी कि ये डायरेक्शन तो एक्स है बट इसकी जो हाइट है वो जेड में है। तो ग्रिड में हमारा जेड तो होता नहीं है, जेड कहाँ होता है हमारा स्टोरी में। तो देखिए हम इसकी कैसे ग्रिड डिफाइन करते हैं। तो सबसे पहले तो एक्स में तो हमें ग्रिड चाहिए दो लाइन ग्रिड ग्रिड्स की जिनकी स्पेसिंग होगी छः मीटर, ठीक है। उसके बाद हमें स्टोरे कितने चाहिए, स्टोरे वन जिसकी हाइट थ्री मीटर है, स्टोरे टू जिसकी हाइट थ्री मीटर है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले न्यू मॉडल, यूनिट्स ध्यान से सेलेक्ट कर लेनी है, मीटर मैट्रिक एसआई होनी चाहिए, ओके करना है जी। ग्रिड ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ पे एक्स में हमें टू लाइंस चाहिए और हमें एक्स में स्पेसिंग, क्योंकि सिक्स मीटर का स्पेस है ये, ये आपका सिक्स मीटर का स्पेस है एक्स डायरेक्शन में, तो हमें केवल सिक्स मीटर चाहिए। ये हो गया। उसके बाद देखिए जेड में, जेड में हमें स्टोरे हाइट देखनी होती है, तो कितनी होगी स्टोरे, कितनी है टू, और ईच स्टोरे कितना है थ्री मीटर। बस इतना करना है आपको और ओके कर देना है। देखो यहाँ पे जो ग्रिड आई है उसमें देखो कितने फ्रेम बना सकते हैं हम। एक फ्रेम ये जो हमें बनाना है इस तरह से हम बना सकते हैं और एक फ्रेम आपका यहाँ पे बन सकता है। इसी तरह एक फ्रेम यहाँ पे और एक फ्रेम है, चार फ्रेम बना सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि हमने y को चेंज नहीं किया था इसमें, y को, ठीक है। Y में अगर हम दो करते तो हम दो ही फ्रेम बना सकते थे, y में डिफ़ॉल्ट चार था तो हम चार फ्रेम बना सकते हैं। ये y direction है। लेकिन हमें ग्रिड कितनी भी बड़ी हो, हमें जो शेप का हमें स्ट्रक्चर बनाना था वो ग्रिड इसमें है, तो हमें किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप होगा हमें डिफाइन करना है मटेरियल एम ट्वेंटी फाइव। तो डिफाइन में जाना है, यहाँ पे डिफाइन मटेरियल ऐड न्यू और यहाँ पे इंडियन कंक्रीट और यहाँ पे एम ट्वेंटी फाइव।
दोबारा से करते हैं एम ट्वेंटी फाइव, ओके करना है। उसके बाद यहाँ पे आपका मटेरियल की कुछ प्रॉपर्टीज़ आएंगी, जो अभी हमें कुछ इनको टच नहीं करना है इन सबको, अभी केवल टाइटल चेक कर लेना है। यहाँ पे एम ट्वेंटी फाइव है तो ठीक है, और ओके कर दो। एम ट्वेंटी फाइव लिस्ट में आ जाएगा आपके। अब डिफाइन करने हैं हमें क्रॉस सेक्शन। पहला है हमारा बीम और दूसरा है हमारा कॉलम। जो ज़्यादा होता है क्रॉस सेक्शन में, जैसे कि बीम में है आपका 400 बाई 500, इसका मतलब है कि 500 हमारी डेप्थ है और 400 हमारी विड्थ है, ठीक है। तो दोनों ही कंक-, दोनों ही कॉलम बीम हमारे किस चीज़ के बने हैं, एम ट्वेंटी फाइव के। तो मैं गया ई टैब में और डिफाइन किया सेक्शन में फ्रेम, फ्रेम सेक्शन, फ्रेम को ई टैब में कॉलम बीम को फ्रेम बोला जाता है, ठीक है। इस पर मैंने क्लिक किया और ऐड न्यू किया और रेक्टेंगल साइज चाहिए हमें, और यहाँ पे टाइटल डालते हैं बीम और मटेरियल उसका एम ट्वेंटी फाइव और बीम की डेप्थ कितनी है आपकी 500 और विड्थ कितनी है 400 और ओके कर देना है। देखो यहाँ पे बीम आ गया। इसी तरह से एक और प्रॉपर्टी डिफाइन करनी है रेक्टेंगल, जिसका टाइटल होगा कॉलम और कंक्रीट होगा इसका मटेरियल एम ट्वेंटी फाइव और साइज है सिक्स हंड्रेड बाई सिक्स हंड्रेड, ठीक है। ये हमने डिफाइन कर दिया, ओके कर देना है। तो यहाँ पे एक बीम आ गया और एक कॉलम आ गया, देख सकते हो आप यहाँ पे बीम और कॉलम। ओके कर दिया, ठीक है। अब ये कौन सा व्यू है आपका, प्लान, और ये कौन सा है आपका थ्री डी व्यू। तो सबसे पहले मैं बीम बनाने के लिए ये आइकन यूज़ करता हूँ, क्विक ड्रॉ बीम्स, जिस पर रेड डॉट है। इस पर क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करूँगा मैं, तो जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा आप थ्री डी में देखोगे केवल एक बीम बना है, जबकि दो बीम चाहिए हमें ऊपर नीचे। प्रॉब्लम में भी देखोगे आप, हमारे पास एक बीम ये है, एक बीम ये है, तो केवल ऊपर वाला बीम बना है। अगर दोनों बीम आपको एक साथ बनाने हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है, वन स्टोरी को करना है ऑल स्टोरी, ठीक है। कंट्रोल जेड कर लेता हूँ मैं, ये इस बीम को भी हटा देता हूँ। देखिए अब यहाँ पे ऑल स्टोरी है और अब मैं अब यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो दोनों बीम एक साथ बन जाएंगे, ठीक है। इसी तरह से इसी के नीचे है कॉलम और हमें यहाँ पे कॉलम के लिए क्लिक कर देना है। एक गलती आप लोग हमेशा करते हो कि जब आप कॉलम बीम डिफाइन करते हो, ड्रॉ करते हो, तब यहाँ पे प्रॉपर्टी डालना भूल जाते हो, ठीक है। तो यहाँ पे प्रॉपर्टी ध्यान रखना है, जैसे मैंने अभी नहीं डाली है, तो कंट्रोल जेड से अंडो हो जाता है, ठीक है। और मैंने यहाँ पे बीम पे क्लिक किया, सबसे पहले बीम सेलेक्ट किया जो मैंने डिफाइन किया है, और बीम यहाँ पे मैंने ड्रॉ कर दिया। उसके बाद नीचे वाले आइकन पे कॉलम पे क्लिक किया और यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया कॉलम और मैंने यहाँ पे कॉलम पर क्लिक कर दिया। जैसे ही आप कॉलम बनाओगे आप देखोगे कि पिन सपोर्ट ऑटोमेटिक ये असाइन कर देता है, तो हमें इसे फिक्स सपोर्ट में कन्वर्ट करना है। अब इसको चेंज कर लीजिए, ऑल स्टोरी को वन स्टोरी में होगा क्या, मान लीजिए आप इस बीम पे लोड लगा रहे हो तो दोनों पे लग जाएगा, क्योंकि यहाँ पे ऑल स्टोर है। तो यहाँ पे वन स्टोरी कन्वर्ट कर लो इसको, तो हमारा स्ट्रक्चर बन चुका है। अब बात आती है सपोर्ट की।
तो मैंने दोनों जॉइंट को सिलेक्ट किया और असाइन में गया, जॉइंट रिस्ट्रेन और फिक्स पे क्लिक किया, ओके, फिक्स सपोर्ट लग चुकी है। ठीक है, अब क्या है हमारा लोड की बात करते हैं। तो सबसे पहला लोड 5 किलोमीटर पर मीटर का यूडीएल लगा हुआ है टॉप के बीम पर। टॉप का बीम सेलेक्ट किया, असाइन, फ्रेम लोड, डिस्ट्रीब्यूटेड और यहाँ पे डाल दिया। डायरेक्ट यहाँ पे आप 5 डाल दोगे तो पूरे बीम पे लग जाएगा। ओके, ये लग गया। अब नेक्स्ट लोड पे आते हैं, नेक्स्ट बीम पे। इस बीम पे लोड जो स्टार्ट हो रहा है, अच्छा ये बताना मैं भूल गया, ये 2 मीटर है, तो यानी कि ये भी 2 हो गया, ये भी 2 हो गया, यानी कि लोड स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, 2 मीटर से, और ख़त्म कहाँ हो रहा है, 4 मीटर पे, यहाँ से अगर काउंट करें तो। मैंने नीचे वाला बीम सेलेक्ट किया और असाइन, फ्रेम लोड, डिस्ट्रीब्यूटेड, और यहाँ पे मैंने ये सेलेक्ट किया एब्सोल्यूट डिस्टेंस, यहाँ पे डाला 2 और यहाँ पे डाला 4 और इंटेंसिटी है 3 और 3। इसको ज़ीरो कर देना है, इसको बल्कि हटा देना है यहाँ से, ठीक है, ओके कर देना है। ये लग गया हमारा 3। नेक्स्ट लोड क्या है, ये लोड जो लग रहे हैं ये बीम पे नहीं लग रहे, ना ही कॉलम पे, जॉइंट्स पे लग रहे हैं, ठीक है। तो हमें जॉइंट लोड लेना है और डायरेक्शन क्या है इसकी, फोर्स इन एक्स डायरेक्शन, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो मैंने क्या किया, ये जॉइंट सेलेक्ट किया और कितना लग रहा है 4, तो assign joint load force F X में कितना 6 और नीचे कितना लग रहा है, सॉरी 4 लग रहा है, यहाँ पे 4 लग रहा है, मैंने 6 लगा दिया। तो कैसे कैसे चेंज करेंगे, मैंने जॉइंट को सिलेक्ट किया, असाइन जॉइंट लोड और यहाँ पे 6 की जगह पे 4 कर दिया और रिप्लेस हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर रिप्लेस वाला सिलेक्ट है। इसी तरह नीचे वाला जॉइंट सिलेक्ट किया और असाइन जॉइंट लोड फोर्स और यहाँ पे वैल्यू डाली 6 और ओके। तो सारे लोड लग चुके हैं। अब इसको एनालाइज करते हैं। सेव करने के लिए पूछेगा, टाइटल डाल देते हैं फ्रेम और सेव। एनालाइज करते के साथ ही जो आपकी ये शेप आती है, आता है डिफॉर्मेशन, डिफ्लेक्शन, ठीक है। अगर इसको एनिमेट करके देखना है तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। पीसी की कॉन्फ़िगरेशन पे डिपेंड करता है, हो सकता है हैंग हो जाए, हो जाए, हो सकता है क्लोज हो सकता है, तो करके देख लेते हैं हम। ये डिफ्लेक्शन है इसका, यानी कि लोड हटाएंगे लगाएंगे तो इस तरह से डिफ्लेक्ट होगा। अब बेंडिंग मोमेंट शेयर फोर्सेस के रिजल्ट चेक करते हैं। यहाँ पे अगर क्लिक करेंगे आप तो बेंडिंग मोमेंट 3 3 है, शो वैल्यू पे क्लिक करेंगे, पहले हमें एनिमेशन रोकना होगा, तो बेंडिंग मोमेंट आ गया। इसी तरह शेयर फोर्स चेक कर सकते हैं 2 2 पे दे रहा, और राइट क्लिक करेंगे बीम पे तो उसका डाटा आ जाएगा, यानी कि load diagram, shear force diagram, bending moment diagram, deflection, ठीक है। अब कुछ टूल्स हैं, व्यू टूल्स हैं, उनको एक एक करके जानते हैं। ये वाला टूल आप सबको पता है थ्री डी। अगर मैं इस विंडो पे क्लिक करता हूँ तो ये एक्टिवेट हो जाती है, देखिए ये ब्लू हो गई। और अब मैं थ्री डी पे क्लिक करूँगा तो ये भी थ्री डी बन जाएगी सेम इसकी तरह।
ठीक है। और अगर मैंने इस पर क्लिक करके फिर मैं shear for bending moment check करता हूँ तो देखिए यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट आ गया, यानी कि हम कई सारे रिजल्ट अलग अलग विंडो में देख सकते हैं। ठीक है, थ्री डी समझ में आ गया। अब थ्री डी के बगल में है एक प्लान, प्लान पे क्लिक करता हूँ तो एक विंडो खुलती है, इसमें देख लेते हैं। सबसे पहला ऑप्शन दिया हुआ है स्टोरे टू। स्टोरे टू कौन सा है? ये वाले बीम्स कौन कहाँ पे आते हैं हमारे? स्टोरे टू पे आते हैं ये वाले बीम्स, ये स्टोरे टू है। ठीक है, अगर मैं इस स्टोरे टू पे क्लिक करके ओके करता हूँ तो क्या होगा, यहाँ पे प्लान जो होगा वो ये होगा, ये बीम दिखाई देंगे जो मैंने रेड किए हैं। ठीक है, ओके करो, देखो अगर मैं यहाँ कोई बीम सेलेक्ट करता हूँ तो देखो कौन सा बीम सेलेक्ट होता है। रिजल्ट को हटा दें थोड़ी देर के लिए। देखो जैसे ही मैंने इसको सेलेक्ट किया तो सेलेक्ट किया हुआ टॉप का बीम हुआ, क्योंकि हमने यहाँ पे स्टोरे टू सेलेक्ट किया हुआ है। अगर मैं प्लान में जाके स्टोरे वन करता हूँ और ओके करता हूँ तो अब देखिए अगर मैं इस बीम को सिलेक्ट करता हूँ तो कौन सा बीम सेलेक्ट होगा। देखिए जब मैंने इस बीम को सिलेक्ट किया तो सिलेक्ट कौन सा बीम हो रहा है, सेकंड फर्स्ट स्टोरे वाला, क्योंकि ये प्लान फर्स्ट स्टोरे का। इसी तरह आप प्लान में जाके अगर बेस कर देंगे तो बेस पे क्या है हमारे, बेस पे सपोर्ट्स हैं तो वो दिखाई देंगे, जॉइंट्स केवल, देखो जॉइंट्स दिखाई दे रहे, कोई बीम नहीं है यहाँ पे। ठीक है, अब इस प्लान को जैसे जी बेस, बेस से स्टोरे वन, स्टोरे टू हमारा ये गया है, इसको हम डायरेक्टली इन एरो से क्लिक कर सकते हैं। अभी प्लान क्या है हमारा, देखो यहाँ पे z की वैल्यू जीरो यानी बेस है। अगर मैं अप पे क्लिक करता हूँ तो स्टोरे वन आ गया। अब मैं एक और बार अप पे क्लिक करता हूँ तो स्टोरे टू आ गया। इसी तरह आप किसी भी स्टोरे पे अप डाउन करके जा सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप एलिवेशन। एलिवेशन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर A B C D one two three मांग रहा है। देखो ये I D क्या है हमारी फोर, और ये है हमारी थ्री, ये है हमारी टू और ये है वन। अगर मैं फोर सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पे तो क्या होगा, हमारे को ये वाला व्यू दिखाई देगा, ये वाला व्यू फोर फोर वाला, यानी कि पूरा फ्रेम दिखाई देगा। करें फोर पे क्लिक, ओके। अच्छा ये वाली विंडो हम सेलेक्ट करते हैं पहले, इस पे देखना है डायग्राम के साथ। ये देखो ये वाली लाइन कौन सी है, ये वाली लाइन ये फोर फोर वाली लाइन है, इसलिए ऐसा दिखाई दे रहा है। इसको थ्री डी में कन्वर्ट कर देते हैं, दोबारा एलिवेशन में जाते हैं। अगर मैं इसको थ्री थ्री पे क्लिक करूँ तो यहाँ से दिखाई देगा स्ट्रक्चर। अब यहाँ से क्या दिखाई दे रहा है, ये ग्रिड दिखाई देगी, तो स्ट्रक्चर तो दिखाई नहीं देगा, ये ग्रिड दिखाई देगी केवल। अगर हम यहाँ से देखते हैं तो चेक करते हैं ऐसा होता है क्या, थ्री थ्री देखो स्ट्रक्चर नहीं दिखाई दे रहा, केवल ग्रिड। थ्री डी एक्टिवेट कर लेते हैं तो समझ गए हैं आप। अगर मैं टू टू करता हूँ तो भी स्ट्रक्चर नहीं दिखाई देगा, वन वन करता हूँ तब भी नहीं दिखाई देगा, केवल फोर फोर पे ही दिखाई देगा स्ट्रक्चर। ठीक है, अगर मैं ए सेलेक्ट करता हूँ, ए, ये क्या है हमारा ए, ये ए व्यू है, ए पे केवल ये वाला ये वाला कॉलम नज़र आएगा, ठीक है। और अगर मैं बी सिलेक्ट करता हूँ तो ये वाला कॉलम सेलेक्ट नज़र आएगा, क्योंकि इधर से अगर हम देखते हैं, इधर से अगर हम देखते हैं ए को तो ये कॉलम नज़र आएगा, और यहाँ से देखते हैं बी को तो ये कॉलम नज़र आएगा। देखें जा करके एलिवेशन पे क्लिक किया ए, देखिए कॉलम नज़र आ रहा है केवल। और इसी तरह से हमने एलिवेशन पे क्लिक करके बी किया तो ये वाला दूसरा कॉलम नज़र आ रहा है। थ्री डी पे क्लिक कर देते हैं तो प्लान और एलिवेशन इस तरह से हैं, ठीक है। ये आपका रोटेट करने के लिए जो अभी काम नहीं कर रहा है, रेंड इस पर दिखा लिखा हुआ है रोटेट थ्री डी व्यू, और हमारा ये जो है थ्री डी व्यू है ये रोटेट नहीं हो रहा है, ये बटन किसी वजह से काम नहीं कर रहा है, कोई नहीं। इसके बाद ये आपका पर्सपेक्टिव व्यू है, सॉरी, इस पर क्लिक करोगे आप तो देखिए स्ट्रक्चर पर्सपेक्टिव व्यू दिखाई देगा, ठीक है। थ्री डी में हम इसे कन्वर्ट कर लेते हैं। उसके बाद एरो है, एलिवेशन में भी सेम एरो काम करेंगे। अगर हम एलिवेशन लेते हैं ए, तो एरो से हम डाउन एरो से हम जा सकते हैं अलग अलग व्यू पे, और अप से भी हम अलग अलग व्यू पे एलिवेशन के व्यू पे जा सकते हैं। जो एक्टिवेट होगा उसके लिए एरो काम करेगा। इसके बाद ये श्रिंक, ये थोड़ा श्रिंक कर देता है जो सही से हम स्ट्रक्चर देख पाए, कोई बड़ा स्ट्रक्चर है तो देखो इस पर क्लिक करता हूँ तो ये ठीक है, रीड करने में आसानी होती है। उसके बाद ये जो है ये वाला अभी छोड़ते हैं, ये वाला अभी मैं लास्ट में बताऊंगा ये वाला ऑप्शन। इससे क्या होता है, एक्सट्रूड ऑप्शन होता है। देखिए ये भी ग्राफिक कार्ड और पीसी कॉन्फ़िगरेशन में काम करता है। एक्सट्रूड यानी कि हमने इसको क्रॉस सेक्शन दिया है ना, इस विंडो क्लोज करते हैं। ये जो बीम है इसका साइज क्या है 400 बाय 500, और कॉलम का साइज क्या है 600 बाय 600। पर यहाँ पे तो लाइन डायग्राम है तो पूरा इसको क्रॉस सेक्शन के साथ अगर देखना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे हम एक्सट्रूड पे तो पूरा क्रॉस सेक्शन के साथ नजर आएगा, ठीक है। ये देखिए, तो ये था आपका एक्सट्रूड ऑप्शन। ये क्या है, ट्रांसपेरेंट का, ये अभी समझ में नहीं आएगा। होता क्या है, हमारी स्लैब जो होता है अगर उनको सॉलिड कलर होगा तो हमें स्लैब के नीचे जो बीम वीम जा रहे हैं वो दिखाई नहीं देंगे, तो हम इससे पे क्लिक करते हैं तो चीज़ें थोड़ी ट्रांसपेरेंट हो जाती हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है ये, जब हम एनालाइज करते हैं तो डिफॉर्मेशन शेप इस तरह से दिखाता है, इस तरह से। आपको इसे सीधा करना है, अनडिफॉर्म शेप, बिना डिफ्लेक्शन के देखना है तो इस आइकन पे क्लिक कर सकते हैं। ये हो गया। इससे क्या होता है, जॉइंट लोड चेक करते हैं। इस पर क्लिक करके ओके करूंगा तो जॉइंट पे जो लोड लगे हैं वो शो करेगा। इससे जो फ्रेम पे लग रहे हैं यानी बीम कॉलम पे जो लोड लग रहे हैं वो दिखाएगा। इससे स्लैब पे ये ऑफ है क्योंकि स्लैब कोई बनाई नहीं है हमने। इससे डिफ्लेक्शन दिखाता है ये, इससे शीयर रिन्फो वो दिखाता है, सॉरी रिएक्शन, जो हमारे सपोर्ट पे रिएक्शन डेवलप हो रही है, ये देखिए। इससे बेंडिंग मोमेंट शीयर फोर्स दिखाता है जो हमें पता ही है, और इससे आपका दिखाता है प्लेट में स्ट्रेस जो अभी हमारा नहीं आया वहाँ तक, और इससे होता है डिज़ाइन। डिज़ाइन पार्ट हमारा अब लास्ट में आएगा, अभी जब तक हम मॉडलिंग बनाना और एनालाइज करना ना सीख जाएं सभी मेथड्स को। तो ये था हमारी लास्ट वीडियो में कि हम कैसे किसी फ्रेम को ड्रॉ करते हैं और लोड लगा के उसको एनालाइज करके रिजल्ट को चेक करते हैं। साथ में व्यू कैसे कर सकते हैं हम किसी चीज़ को, तो इसकी प्रैक्टिस कर लेना। और जो लोग लंच में आएंगे क्लास के लिए, जो एबसेंट थे वो क्लास करने के लिए लंच में ज़रूर आएँ, और फिर साढ़े चार से आपकी कल क्लास कंटिन्यू होगी। Thank you.